आयोध्या में राम मंदिर की प्राण प्रतिष्टा के मौके पर हर्याना भी राम के रंग में रंगा हुआ नजर आया मुख्य मंत्री मनोहरलाल करनाल के करनेश्वरम मंदिर पहुंचे जहां वे भगवान श्री राम के बचन पर धिरक्त हुए नजर आया सीय मनोहरलाल के साथ बाकी पहुंचे लोगों ने भी जैश्री राम का जैकारा लगाया राम मंदर प्राण प्रतिष्टा कारिकरम से पहले मुख्य मंतरी ने पूजा अर्चना की और प्राण प्रतिष्टा का कारिकरम लाइव देखा मंदिर में सीय मनोहरलाल ने कलश रखा और राम सेतू से लाया हुआ पत्थर भी देखा मुख्यमंद्री मनोहरलाल ने इस खास मौके पर कहा कि सौगंध हमारी पूरी हुई मंदिर वही बनाया है प्रसनता से सारा देश बलके दुनिया के क्रोडों लोग आज किस प्रसनता में शामिल है जैसा हमने प्रधारमंति जी को सुना है हमने डॉक्टर मौन भागवाज जी को सुना है हमने संतों के आशिरवचन सुने है अब इनके बाद इस समय और अधिक बोलना ठीक नहीं एक नए युक का आज प्रारम्भुआ है और जैसा हमने पहले बताया हम पहले बोलते थे सोगंदर राम के खाते हैं हम मंदिर वहीं बनाएंगे और कॉंग्रिस के लोग कहते थे हमेशा के मंदिर वहीं बनाएंगे तारिक नहीं बताएंगे आज हमने का शिर राम जी के ववन सेज आये हैं और आज मंदिर बना करके आये हैं इसलिए मंदिर बन चुका है ये हमारे जीवन का एक बहुत हर्ष का और एक खुशी का पल है मुख्यमंत्री मनोहरलाल की राम भक्ती पर किसी को भी रत्ती बर शंका नहीं है। उन्हें जब भी मौका मिलता है खुद को राम भक्ती में लीन कर लेते हैं। सूर्य समचार के लिए करनाल से हिमान्शू नारंग की रिए।